एक समय की बात है, एक शांत गांव में जो लहराते पहाड़ियों के बीच बसा था, वहां एक छोटी लड़की एलारा रहती थी। हर रात जब तारे आसमान में चमकते थे, एलारा अपने आरामदायक बिस्तर में चढ़ जाती थी, लेकिन अक्सर उसे सोने में मुश्किल होती थी। एक एक शाम जब उसने अपनी खिड़की से बाहर देखा, उसने बगीचे में एक मक्के निकित से की ये गीचे में एक चमकती रोशनी देखी। जिज्ञासा के चलते उसने चुपचाप बाहर कदम रखा और एक छोटे चमकते जीव को देखा जो फूलों के बीच उड़ रहा था। यह एक नींद की परी थी, नाजुक और चमकीली, जिसकी पंख चांद की रोशनी की तरह जगमगा रहे थे। नमस्ते एलारा, परी ने कहा, उसकी आवाज एक फुसफुसाहट की तरह नरम। मैं तुम्हारी मदद करने आई हूँ ताकि तुम सबसे मीठे सपने पा सको। एलारा की आंखें आश्चर्य से फैल गईं। तुम यह कैसे करती हो? तारों की रोशनी से सपने बुनकर, परी ने उत्तर दिया। उसने धीरे से अपना हाथ हिलाया और एलारा को नरम घास पर बैठने के लिए बुलाया। जैसे ही वे बैठी, परी ने एक लोरी गाना शुरू किया। उसकी आवाज रात की हल्की हवा में घुल गई। बगीचा उनके चारों ओर बदल गया, रंग बिरंगे फूलों से भर गया जो कीमती रत्नों की तरह चमक रहे थे। प्रत्येक फूल में एक अलग सपना था। रोमांच के लिए एक चमकीला सूरज, शांति के लिए एक चांदी का चांद और आराम के लिए एक हल्की बारिश। ने देखा, परी ने एक चमकता सपना एक फूल से निकाला और उसे दिया। इसे पास रखो, उसने कहा, और अपनी आंखें बंद करो। एलारा ने गहरी सांस ली, सपने को मजबूती से पकड़ लिया। जैसे ही उसने अपनी आंखें बंद की, चारों ओर की दुनिया धुंधली हो गई और उसने अपने आप को गर्मजोशी और प्यार के बादल पर तैरते हुए पाया। उस रात एलारा सबसे सुंदर सपनों में खो गई, यह जानकर कि जब भी उसे शांति की जरूरत होगी, नींद की परी वहां होगी उसके रातों में जादू बुनने के लिए। और उस दिन से सोने का समय उसके।